दोस्तों लास्ट कुछ दिनों से एक कॉमन क्वेश्चन जो कि हर एक इन्वेस्टर की तरफ से हमें देखने मिल रहा है, वो ये है कि हम binance लॉन्च पूल के ऊपर हर एक प्रोजेक्ट को ज्वाइन तो करते हैं, लेकिन हमें ज़्यादा टोकन्स नहीं मिलते। अगर हम ज्वाइन भी कर रहे हैं तो कई बार क्या होता है कि जितने टोकन्स हमें मिले उससे ज़्यादा तो हमें लॉस हो जाता है बीएनबी के अंदर। तो आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं किस तरीके से हम binance लॉन्च पूल के अंदर प्रोजेक्ट्स को ज्वाइन करके ज़्यादा टोकन अर्न कर सकते हैं, कौन सी वो कॉमन मिस्टेक है जो कि हमें नहीं करनी है। अब यहाँ पर हाल ही के अंदर अगर मैं देखता हूँ तो binance ने एक न्यू प्रोजेक्ट को अपने लॉन्च पूल के ऊपर अनाउंस किया है। इस प्रोजेक्ट के अंदर भी हम नेक्स्ट टू से थ्री डेज़ के अंदर टोकन्स को फार्म कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों हम बात करने लगे यहाँ सागा को लेकर। सागा क्या है इसको लेकर आगे डिस्कस करेंगे, बट अभी हमारे पास two days and twenty hours का टाइम है जहाँ पर हम इस प्रोजेक्ट के अंदर फार्मिंग कर सकते हैं। फार्मिंग को लेकर यहाँ पर हम आगे समझने की कोशिश करेंगे किस तरीके से हमें सही तरीके से इस प्रोजेक्ट के अंदर फार्मिंग करके ज़्यादा टोकन्स को एक्यूमुलेट करना है। दोस्तों यहाँ पर अगर हम सागा के फंडामेंटल साइड से बात करते हैं तो जब हम सागा की वेबसाइट पर आते हैं, so as you can see here the complete web three platform made for developers. और अक्सर आप नोटिस करते हैं जितने भी न्यू प्रोजेक्ट यहाँ पर मार्केट में अभी आ रहे हैं, यहाँ पर ये टेक्निकल लैंग्वेज का यूज़ कर रहे हैं। ये वो टिपिकल लैंग्वेज है जो कि एक कॉमन इन्वेस्टर कभी भी इसको अंडरस्टैंड नहीं कर सकता। कॉमन इन्वेस्टर के लिए यहाँ पर इस लैंग्वेज को अंडरस्टैंड कर पाना काफ़ी मुश्किल है। सो, यहाँ पर अगर हम सागा को ईजी लैंग्वेज में समझने की कोशिश करें तो सागा दोस्तों यहाँ पर ये वो ब्लॉकचेन है जो कि मॉड्यूलर आर्किटेक्चर के ऊपर काम कर रहा है। अगर मैं मॉड्यूलर ब्लॉकचेन के एग्जाम्पल की बात करता हूँ तो लेयर वन के अंदर इसका ग्रेट एग्जाम्पल है अपने पास सेलेस्टिया। अगर हम मॉड्यूलर के अंदर लेयर टू की बात करते हैं तो अपने पास इसका ग्रेट एग्जाम्पल है मांटा नेटवर्क। अब यहाँ पर मॉड्यूलर चैन के ऊपर जो नेक्स्ट प्रोजेक्ट मार्केट में लिस्ट होने वाला है दैट इज सागा. दोस्तों यहाँ पर सागा के अंदर ऐसा क्या है जो कि इसको बाकी सभी प्रोजेक्ट से डिफरेंट बनाता है। तो यहाँ पर अगर हम आज के दिन किसी भी ब्लॉकचेन की बात करते हैं, फॉर एग्जांपल अगर मैं इथेरियम की बात करता हूँ तो इथेरियम के ऊपर जो मेजर कंसर्न है वो है यहाँ पर कंजेशन का। नेटवर्क के ऊपर जैसे ट्रैफिक इंक्रीज होता है कंजेशन बनता है, उस टाइम पर इथेरियम की गैस भी इंक्रीज होती है और उस टाइम के अंदर ट्रांजेक्शन को एग्जीक्यूट कर पाना भी काफ़ी डिफिकल्ट रहता है, बिकॉज बुल रन के अंदर आपको ऐसे भी फेज देखने मिलेंगे जहां पर इथेरियम के अंदर अगर हम गैस फी की बात करते हैं वो four hundred dollar five hundred dollar के ऊपर हमें रीच करते हुए नजर आ सकती है। लास्ट बुल मार्केट के अंदर भी ऐसा हुआ था जहां पर इथेरियम के अंदर हमें एक ट्रांजेक्शन एग्जीक्यूट करने के लिए तीन सौ चार सौ डॉलर फीस में देना पड़ रहा था। तो यहाँ पर अभी तक जितने भी ट्रेडिशनल ब्लॉकचेन्स हैं या फिर मैं मोनोलिथिक ब्लॉकचेन की बात करता हूँ तो ये सब यहाँ पर एक मैकेनिज्म के ऊपर काम कर रही है और वो है यहाँ पर कि हम एक चेन के ऊपर कैसे स्केलेबिलिटी को इंप्रूव कर सकते हैं। अब अगर हम सोलाना की, कार्डानो की बात करते हैं या फिर जितने भी लेयर टू सॉल्यूशंस हैं, ये क्या काम कर रहे हैं? ये काम कर रहे हैं कि हम कैसे इन लेयर वन की स्केलेबिलिटी को इंक्रीज कर सकते हैं। लेकिन जब बात आती है सागा की, तो सागा यहाँ पर क्या कर रहा है दोस्तों, क्या हो कि अगर हम एक ही ब्लॉकचेन की 50 रेप्लिका बना दें और अगर हम हर एक ब्लॉकचेन की कॉपी के ऊपर यानी रेप्लिका के ऊपर इंडिविजुअली न्यू टोकन्स, प्रोजेक्ट्स या फिर स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट को डिप्लॉय करते हैं तो इससे नेटवर्क के अंदर कंजेशन नहीं बनेगा।
अब यहाँ पर रेप्लिका का मतलब है दोस्तों कि हमने एक ही ब्लॉकचेन के 50 कॉपी बना लिया है, 100 कॉपीज बना लिया है। एंड यहाँ पर इन्हीं कॉपीज को सागा ने नेम दिया है चैनलेट। चैनलेट यहाँ पर हमें सागा मेननेट की रेप्लिका को इंडिकेट करता है। तो अगर यहाँ पर 500 डेवलपर्स हैं, 1000 डेवलपर्स हैं जो कि सागा के एक चैन के ऊपर काम करना चाहते हैं, तो वो क्या करेंगे, यहाँ पर चैनलेट के ऊपर अपने प्रोजेक्ट्स को डिप्लॉय करेंगे। एंड अगर हम हर एक रेप्लिका ब्लॉकचेन के ऊपर डिफरेंट टास्क को परफॉर्म करते हैं तो इससे नेटवर्क के अंदर कंजेशन नहीं बनेगा। अगर हमने हर एक रेप्लिका के ऊपर डिफरेंट स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट, न्यू, अगर मैं टैप्स की बात करता हूँ, न्यू टोकन्स की बात करता हूँ, अगर हम डिप्लॉय करते हैं तो इससे नेटवर्क के ऊपर कंजेशन नहीं बनेगा। ऊपर से सागा यहाँ पर मॉडुलर के अंदर काम कर रहा है तो इसको वहाँ पर भी एडवांटेज मिलता है कि हर एक टास्क को करने के लिए इनके पास डिफरेंट लेयर है, जस्ट लाइक सेलेस्टिया। अब यहाँ पर इस बात का हमें ध्यान रखना है कि जब भी यहाँ पर हम बात करते हैं चैनलेट ब्लॉकचेन को लेकर, तो यहाँ पर ये काम कर रहे हैं स्केलेबिलिटी एंड इंटरऑपरेबिलिटी को एनहेंस करने के लिए। इंटरऑपरेबिलिटी का मतलब है कि हम एक चैन से दूसरे चैन के ऊपर डिफरेंट ब्लॉकचेन्स के बीच में कम्युनिकेशन कर सकते हैं। साथ ही में यहाँ पर हमें परफॉर्मेंस एंड सिक्योरिटी को भी कॉम्प्रोमाइज़ करने की जरूरत नहीं है। वेल दोस्तों, बात करते हैं इनके सागा टोकन की यूटिलिटी को लेकर कि कहाँ पर इस टोकन का यूज़ होगा। So as you can see here, Setting up and maintaining Chainlets only requires Saga tokens from developers. It is similar to Amazon Web Services and other SaaS platform, but Chainlets are created and maintained by paying a subscription fees in Saga tokens. तो जैसा कि अभी हमने डिस्कस किया कि जितने भी यहाँ पर रेप्लिका क्रिएट होंगे एक ब्लॉकचेन के, अगर इस रेप्लिका को यहाँ पर क्रिएट करना है यानी चैनलेट को क्रिएट करना है, तो डेवलपर्स को यहाँ पर चैनलेट को क्रिएट करने के लिए सागा टोकन्स के अंदर पे करना होगा। ये उसी प्रकार से जिस तरीके से अगर हम अमेजन वेब सर्विसेज की बात करते हैं, तो अगर हमें अमेजन वेब सर्विसेज को यूज़ करना है तो हमें मंथली बेसिस के ऊपर सब्सक्रिप्शन लेना होगा। वहाँ पर हम क्या है कि अपनी फिएट करेंसी के अंदर पेमेंट करते हैं, पर जब बात आती है कि अगर हमें ब्लॉकचेन की रेप्लिका बनानी है तो वहाँ पर हमें सागा टोकन्स की ज़रूरत होगी रेप्लिका को क्रिएट करने के लिए। बाकी दोस्तों इतना काफ़ी है कि इन्वेस्टर के लिए समझना कि एग्जैक्टली सागा करता क्या है। बाकी अगर हम इसके कंपैरिजन की बात करते हैं तो मोनोलिथिक अगर चैन से हम इसको कंपेयर करते हैं यानी ट्रेडिशनल ब्लॉकचेन से लाइक बिटकॉइन, इथेरियम, सोलाना, कार्डानो, तो यहाँ पर क्या हमें कंपैरिजन देखने मिलता है, कौन से वो फीचर है जो कि हमें मॉडुलर चैन्स के ऊपर देखने मिलता है, वो यहाँ पर हम देख सकते हैं। एंड यहाँ पर अगर हम बात करते हैं कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स को लेकर जो कि लास्ट वन ईयर के अंदर बाइनांस लॉन्च पूल के थ्रू मार्केट में लिस्ट हुए हैं, जिसके अंदर अगर हम पैनल को देखते हैं जो कि लास्ट वन ईयर के अंदर थर्टी से फिफ्टी एक्स का रन ले चुका है। अगर हम सुई की बात करते हैं जिसने अपने लो से ऑलमोस्ट फाइव एक्स की रैली ली है last three to four months के अंदर। इसी प्रकार से सी जिसने टेन एक्स रन लिया है। इसके बाद एथीना जो कि रिसेंटली लिस्ट हुआ है एंड लिस्टिंग के बाद इसके अंदर हमें हंड्रेड परसेंट की रैली देखने मिलती है। एंड अगर मैं एथरफाई की बात करता हूँ तो एथरफाई के अंदर भी यहाँ पर अगर हम लो से मेज़र करते हैं तो इसने एक महीने के अंदर 250 परसेंट से ज़्यादा का रन लिया है। जाई जो कि गेमिंग इंडस्ट्री के अंदर काम कर रहा है, ये भी जब लिस्ट होता है तो वहाँ से लो से अगर हम देखें तो इसके अंदर हमें 250 परसेंट की रैली देखने मिलती है। अगर हम एवो की बात करते हैं तो ये भी यहाँ पर टू एक्स रन लेता है और स्लीपलेस ए आई मांटा इनके अंदर भी अगर हम देखें तो आप इन सभी प्रोजेक्ट्स में क्या देख रहे हैं कि ये वो सभी लॉन्च पूल के प्रोजेक्ट हैं जो कि काफ़ी कम टाइम के अंदर अपने लिस्टिंग के बाद एक मेजर रैली करते हुए नज़र आते हैं। दोस्तों यहाँ पर अगर हम बात करते हैं किस तरीके से हमें सागा को ज्वाइन करना है, तो अगर आप binance के यूज़र हैं तो जस्ट आपको यहाँ पर सर्च कर लेना है लॉन्च पैड या लॉन्च पूल, तो आप इस पेज पर चले जाएंगे जहाँ पर आपको प्रोजेक्ट देखने मिल जाएगा। सागा के अंदर हमें इस बात का ध्यान रखना है कि अपने पास two days and twenty hours का टाइम बाकी है जहां पर हम इस टोकन के अंदर इस प्रोजेक्ट में फार्मिंग कर सकते हैं। वेल दोस्तों बात करते हैं कैसे हम सागा टोकन या सागा प्रोजेक्ट के अंदर ज़्यादा टोकन्स को एक्यूमुलेट कर सकते हैं नेक्स्ट टू से थ्री डेज़ के अंदर। सो, जब भी हम किसी प्रोजेक्ट को ज्वाइन करते हैं लॉन्च पूल के ऊपर तो हमें इस बात का ध्यान रखना है कि हमें कहाँ पर ज़्यादा टोकन्स मिल रहे हैं, कहाँ पर हम सेफ प्ले कर सकते हैं। अगर हम बी एन बी पूल की बात करते हैं तो बी एन बी पूल के अंदर हमें न्यू टोकन ज़्यादा मिलते हैं। अगर मैं इसको कंपेयर करता हूँ एफ डी यू एस डी के साथ तो आपको वहाँ पर उतने टोकन नहीं मिलते। लेकिन अभी हाल ही के अंदर अगर मैं एथीना की बात करता हूँ तो वहाँ पर दोस्तों मैंने डेमो अकाउंट के अंदर दोनों ही पूल के अंदर अपने टोकन्स को स्टेक किया, जहाँ पर मैंने स्टेबल कॉइन को भी स्टेक किया, बी एन बी को भी स्टेक किया। तो मैंने यहाँ पर क्या रियलाइज़ किया, एट द एंड जो प्रॉफिट यहाँ पर निकल कर आता है वो यहाँ पर एफ डी यू एस डी के अंदर हमें ज़्यादा देखने मिलता है। वो क्यों? अगर हम बी एन बी पूल के अंदर स्टेक करते हैं तो यहाँ पर अगर बी एन बी का प्राइस डाउन जाता है तो जितने भी हमें टोकन्स मिले होते हैं रिवॉर्ड के अंदर उससे ज़्यादा हमें बी एन बी के अंदर लॉस हो जाता है। But at the same time अगर हम एफ डी यू एस डी की बात करते हैं, स्टेबल कॉइन को अगर हम स्टेक करते हैं तो वहाँ पर हमें रिवॉर्ड कम मिलता है, लेकिन वहाँ पर हमारे लॉस होने के चांसेस भी कम रहते हैं। तो यहाँ पर हमें किस तरीके से हर प्रोजेक्ट के अंदर प्ले करना है, तो जितना भी हमें इन्वेस्टमेंट करना है, फॉर एग्जांपल अगर हमें फाइव थाउजेंड डॉलर इन्वेस्ट करना है binance लॉन्च पूल के अंदर, यहाँ पर 50% हम बी एन बी पूल के अंदर स्टेक करेंगे एंड रेस्ट 50% को हम F D U S D stable pool के अंदर स्टेक करेंगे। दोस्तों यहाँ पर जितना भी इन्वेस्टमेंट हमें करना है उसको 50-50% के अंदर हमने स्प्लिट कर दिया। जिस भी दिन ये टोकन लिस्ट होने वाला होगा उससे एक दिन पहले जितने भी बी एन बी हमने यहाँ पर बी एन बी पूल के अंदर स्टेक करके रखे होंगे उन सभी बी एन बी को हमें अनस्टेक कर देना है। और जितने भी यहाँ पर आपने बी एन बी स्टेक करके रखे होंगे उसके ऊपर आपको जितने भी टोकन मिले होंगे उन सभी टोकन्स को आपको क्लेम कर लेना है। एंड जितने भी आपने बी एन बी परचेज किए होंगे इस पूल के अंदर स्टेक करने के लिए उन सभी बी एन बी को आपको सेल कर देना है। एंड उन सभी बी एन बी को सेल करने के बाद आपको उसको कन्वर्ट कर लेना है स्टेबल कॉइन यानी एफ डी यू एस डी के अंदर।
और अभी आप 100 परसेंट एफ के पूल के अंदर रहेंगे। अब ये स्टेप अगर हम कर लेते हैं तो अगर बी का प्राइस क्रैश भी करता है तो इससे हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा because अभी हम स्टेबल कॉइन पूल के अंदर आ चुके हैं। बाकी दोस्तों, अभी तक आप जितने भी टोकन्स अर्न कर रहे थे binance लॉन्च पूल के अंदर, अगर आप इस स्टेप को अप्लाई करते हैं तो आप नोटिस करेंगे कि आप पहले से ज़्यादा टोकन्स अर्न कर रहे हैं। मैं आपको ऐसा नहीं कह रहा कि आप यहाँ पर अगर थाउजेंड डॉलर इन्वेस्ट करते हैं तो आप यहाँ पर two hundred three hundred dollar के टोकन्स ले पाएंगे। यहाँ पर ये सब डिपेंड करता है कि आखिर कॉम्पिटिशन कितना है, कितने लोगों ने इस लॉन्च पूल के प्रोजेक्ट को ज्वाइन किया। जितने ज़्यादा लोग ज्वाइन करेंगे, हमें इस बात पे फोकस करना है कि यहाँ पर हम कैसे सेफ प्ले करके डिसेंट अमाउंट यहाँ पर अर्न कर सकते हैं, राइट। सो अगर हमें यहाँ पर फिफ्टी डॉलर के वर्थ के भी टोकन मिलते हैं, अगर हम लिस्टिंग पर सेल नहीं करते और आने वाले सिक्स मंथ्स ट्वेल्व मंथ्स के लिए होल्ड कर लेते हैं, तो फिफ्टी डॉलर की वैल्यूएशन हमें five hundred dollar thousand dollar के ऊपर कन्वर्ट होती हुई नजर आ सकती है, राइट। एंड जैसा कि वीडियो के स्टार्टिंग में हम डिस्कस कर रहे थे कॉमन मिस्टेक को लेकर, तो हमें इस बात का हमेशा ध्यान रखना है कि हम binance लॉन्च पूल के प्रोजेक्ट को किस टाइम पर ज्वाइन कर रहे हैं। अगर तो binance ने जिस टाइम पर अनाउंसमेंट किया, अगर उस टाइम पर हम बीएनबी को परचेस कर लेते हैं तो आने वाले दिनों के अंदर में बीएनबी में एप्रिसिएशन देखने मिलता है, because हर एक व्यक्ति यहाँ पर फार्मिंग के लिए बीएनबी को परचेज करता है। लेकिन अगर तो यहाँ पर आप लॉन्च पूल प्रोजेक्ट को एक दिन दो दिनों के बाद यहाँ पर ज्वाइन करते हैं, उस टाइम पर बीएनबी के अंदर इन्वेस्ट करते हैं फार्मिंग करने के लिए, तो इस बात का यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, जिस तरीके से यहाँ पर हमने सेफ प्ले करने के लिए एक दिन पहले बीएनबी से एग्जिट किया, सिमिलरली जिस भी टाइम पर न्यू टोकन लिस्ट होने वाला है उससे एक दिन पहले हमें नाइट के अंदर अपनी बीएनबी को रिडीम करके अनस्टेक कर लेना है। एंड अगर आप कंटिन्यूसली फार्मिंग करना चाहते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, स्टेबल कॉइन पूल को ज्वाइन कर सकते हैं। अब बात करते हैं इसके टोकनॉमिक्स को लेकर। सागा टोकन के लिस्टिंग हमें देखने मिलेगी नाइन्थ ऑफ अप्रैल 2024 को। एंड अगर हम इंडियन टाइमिंग के अकॉर्डिंग देखें तो ये निकल कर आता है सेवन थर्टी पी एम के अराउंड। दोस्तों यहाँ पर सागा टोकन की मैक्सिमम सप्लाई रहने वाली है वन बिलियन की, जिसमें से 4.5% सप्लाई एलोकेट की गई है लॉन्च पूल के लिए। एंड इस प्रोजेक्ट की जो इनिशियल सप्लाई रहेगी वो 9% की रहने वाली है। 100% सप्लाई का 9% जो कि बनता है 90 मिलियन के अराउंड। तो यहाँ पर अगर हम कैलकुलेशन समझने की कोशिश करें कि इस टोकन की लिस्टिंग प्राइस कितनी हो सकती है पास्ट के अंदर, अगर हम स्लीपलेस एआई की बात करते हैं जो कि गेमिंग प्रोजेक्ट है, जाई पोर्टल को देखें, तो ये वो सभी प्रोजेक्ट हैं जिनके अगर हम मार्केट कैप को देखते हैं, so as you can see here, अगर तो सागा यहाँ पर लिस्ट होता है 150 मिलियन डॉलर के मार्केट कैप यानी स्लीपलेस के मार्केट कैप के बराबर, तो इसका एक टोकन का प्राइस हमें 1.6 डॉलर के ऊपर देखने मिल सकता है। दोस्तों जिस टाइम पर स्लीपलेस एआई और जाई लिस्ट होते हैं उस टाइम पर क्रिप्टो मार्केट अपने हेल्दी करेक्शन के फेज में रहता है। एंड उस टाइम पर जो गेमिंग प्रोजेक्ट लिस्ट होते हैं वो 150 मिलियन से 200 मिलियन डॉलर के मार्केट कैप पर हमें देखने मिले थे। बट अगर मैं पोर्टल की बात करता हूँ जो कि अभी एक महीने पहले लिस्ट हुआ था फेब के एंड के अंदर, उस टाइम पर बिटकॉइन अपने ऑल टाइम हाई के करीब था। तो अगर तो यहाँ पर सागा पोर्टल के मार्केट कैप पे लिस्ट होता है तो हमें एक सागा टोकन की वैल्यू सेवन डॉलर के ऊपर देखने मिल सकते हैं। गाइस इस प्रोजेक्ट के ऊपर नज़र बनाकर रखना, एंड मैं आपको इन्वेस्टमेंट करने के लिए नहीं कहता, लेकिन आप फार्मिंग करके टोकन्स को एक्यूमुलेट कर सकते हैं लास्ट ट्वेंटी फोर आवर के अंदर।
थर्टीन बिलियन डॉलर से ज़्यादा की वैल्यूएशन के टोकन binance लॉन्च पूल के ऊपर स्टेक किए गए हैं सागा के अंदर। Saga has already become the largest launch pool in Binance history. So किस तरीके से हमें यहाँ पर टोकन्स को स्टेक करना है उसके बारे में बात करते हैं। दोस्तों जस्ट आपको binance एप्लीकेशन के ऊपर चले जाना है एंड यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है launch pool and as you can see here यहाँ पर आपको सागा प्रोजेक्ट देखने मिल जाएगा। अपने पास दो ऑप्शन है, या तो हम एफ डी यू एस टी को स्टेक कर सकते हैं या फिर बी एन बी को स्टेक कर सकते हैं। तो मैं आपको बी एन बी स्टेक करके दिखाने लगा हूँ। तो जैसे मैं बी एन बी के ऊपर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर अपने पास स्टेक का ऑप्शन है। स्टेक पर हम जैसे क्लिक करेंगे तो हमारे स्पॉट के अंदर जितने भी बी एन बी हमने बाय करके रखे हैं वो सब यहाँ पर हम स्टेक लगा सकते हैं। सो, जितने भी बी एन बी को यहाँ पर हमने स्टेक करके रखा है उसके ऊपर कितने हमें टोकन्स मिल रहे हैं वो नीचे हम चेकआउट कर सकते हैं रिवॉर्ड के अंदर। एंड जितने भी सागा टोकन्स हमें रिवॉर्ड में मिलेंगे उन्हें यहाँ पर हमें क्लेम करते रहना है। दोस्तों यहाँ पर जिस तरीके से आपने बी एन बी को स्टेक किया उसी तरीके से आपको रिडीम कर लेना है। जस्ट आपको रिडीम पर क्लिक करना है, जितने भी बी एन बी आपने स्टेक किए हैं उनको यहाँ पर अनस्टेक कर लेना है और जितने भी बी एन बी आपने अनस्टेक किए होंगे वो डायरेक्टली आपके स्पॉट वॉलेट के अंदर आपको ट्रांसफर कर दिए जाएंगे। बाकी चलिए दोस्तों रखते हैं आज के लिए इतना ही। और अगर आपको इस वीडियो से ज़्यादा से इन्फॉर्मेशन मिली है लाइक का बटन दबाना मत भूलिए। मैं मिलता हूँ फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।